हालो एवरिवान, वेलकम तो माई योट्यूब चैनल सिविल सूट फाइल करने की जो पूरी प्रोसीडिंग है उसका हम डिस्कुशन करेंगे आज इससे पहले मैंने एक वीडियो बना रखा है क्योंकि एक हिबार में सारा वीडियो बना दिया और उसके बाद में उसका इतना क्लैरिफिकेशन नहीं मिल पाता है लोग कमेंट्स में कॉशन पूछते हैं ये चीज़ क्लियर नहीं, ये वो की चीज़ क्लियर नहीं है इसलिए आज मैं पूरा जो प्रोसीजर है पहले वो बता देता हूँ क्योंकि जब तक प्रोसीजर नहीं पता चलेगा तब तक आगे की चीज़ें आपको क्लैरिफाई नहीं होगी तो सबसे पहले हम आज जानते हैं पूरा कम्प्लीट प्रोसीजर कि जब कोई सिविल सूट फाइल होता है वो किस तरह से फाइल होता है और सिविल सूट के फाइल करने से लेकर के डिक्री प्राप्त करने तक कम्प्लीट प्रोसीजर आज हम देखते हैं अपने इस वीडियो में तो कहीं मत जाईए वीडियो में end तक बने रही है हमारे साथ ताकि आपको पूरी प्रोसीजर step by step समझ में आ सके अगर आप new lawyer है young advocate है तो यह प्रोसीजर आपको काफी ज़्यादा help करने वाला है साथ ही अगर आप पहले से ही practice कर रहे हैं यह चीजे कर रहे हैं तो आप जरूर comment करके बताईए कि आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा ठीक है तो आगे बढ़ते हैं इस प्रक्रिया में और हम जानते हैं civil suit file करने का जो complete proceeding है वो क्या है तो सबसे पहले हमने बताया था कि हमने order 7 के अंटरगत कोई plant या फिर written statement हम file करते हैं तो हमारा जो filing of plant होता है जब वादपत्र हम institute करते हैं किसी भी plant को जब हम file करते हैं तो वहाँ पे order 4 के अंतरगत order 4 के अंतरगत हम plant को file करते हैं तो order 4 के अंतरगत हम plant को यहाँ पर file करते हैं और इसमें क्या होता है plant को जब हम file करते हैं तो हम सबसे पहले क्या आता है जो भी हमारा वादपत्र है plant है उसको हम order 7 के अंतरगत अपनी plant को तयार करते हैं plant को तयार करने के लिए हम जो client का briefing करते है client का interview लेते हैं तो उसमें हम client से सारी सार चीजें जो है वो पूछ लेते हैं कि उसका जो issue है वो क्या है फिर हम उसके लिए plant तयार करते हैं अगर आपको plant के तयार करने समद्दी पूरा procedure देखना है तो इसमें वीडियो के end में एक description में हम link दे देंगे जिसमें हम आपने पूरे पुराने वीडियो में plant को explain कर रखा है कैसे हम plant को लिखते हैं plant को लिखने का क्या तरीका होता है तो जो एक प्लेंटिफ होता है वो जब plant को लिखता है order 7 में और फिर उसको notarize कराता है notarize कराने के बाद ये official work होता है notarize कराना उसको notarize कराने के बाद जो plant है उसके बाद ये जो है office में जाती है office ये court का जो office होता है वहाँ पे इस पे जो है एक stamp नमबर जो है वो दे दिया जाता है stamp नमबर एक तरह से यह होता है कि यह अब stamp नमबर पढ़ने के बाद checking department में plan तुमारी चली जाती है जो suit file किया गया है उसका जो file है वो checking department में चली जाती है अब checking department में कुछ different जो important चीज़े हैं order 6 और 7 के तहट check होती है सबसे पहले कि उसका limitations क्या है यानि कि जो समय सीमा है कहीं वो तो नहीं खतम हो गई है दूसरी बात jurisdiction की बात की जाएगी उसमें civil suit जो इसने आल है में आपने suit दायर किया है उसके पास 16 दिकार है उसे सुनने का कि नहीं है court की fees payment हो गई है proper तरीके से वह वहीं पे clerical staff जो है वो बता देगा आपको जो court का staff है जहां पे office का रियाल है वहाँ बता दिया जाएगा कि अगर कोई stamp missing है वो वहाँ बताएंगे कि आपने court की fees इतने रुपए की stamp लगाने है आपने इतने रुपए कम की stamp लगाई है आप वहाँ पे तुरंत stamp वहाँ पे वह लगा सकते हैं और यह अगर suit जो है वो bard तो नहीं है लोग के दोरा ऐसा कुछ तो नहीं है वो bard है अगर bard है तो वहाँ पे हमें यह पूरा पूरा process में चेक करने में हमें दिमाग लगाना पड़ता है चेक करना पड़ता है कि हमारा जो है क्या objection है अगर कोई इसमें objection आ रहा है department से तो उस objection को हमें remove करना होता है ठीक है यह सब होने के बाद जो office है इसको endorse कर देता हमारी plant को क्या कर देगा इंडोर्स कर देगा इंडोर्स कर देगा यानि कि plant को वो admit कर लेगा admit कर लेने के बाद आपको उसमें date मिल जाएगी date मिलने के भी दो तरीके छोटी date मिलना और बड़ी date मिलना छोटी date हमें कब चाहिए होती है जब हमें बीच में suppose किसी ने हमारी जमीन पे कबजा कर रखा या या फिर तो हमें एक temporary injunction चाहिए होता है तो हमें छोटी date मिलती है otherwise court अपनी सहूलियत के इसाफ से बड़ी date थोड़ी बहुत जो भी उसके पास time limit है उसके इसाफ से date दे देता है date देने के बास summon issue की जाती है यह पूरी proceeding में यहां तक अगर कोई problem हो तो आप जरूर comment box पे ल समन issue करने के बाद दो case बनते हैं कि जो defendant है वो court में appear होता है या defendant court में appear नहीं होता है जब defendant court में appear हो जाता है तो उसमें order 9 rule 1 आ है आपका तो यहां पर वो written statement दाकिल करेगा order 7 के अंतर का अब दूसरी बात आती है जब defendant court में appear नहीं होता है तो order 9 rule 1A 6 1A rule 6 1A यहां पे जब defendant court में appear नहीं होता है तो क्या होगा court के पास क्या option है कि वो ex party कर दे यानि कि जो plaintiff के पक्ष में वो narrative सुना दे इसकी भी पूरी proceeding है इसमें भी court argument करता है parties से सबूत मांगता है कि जो अपने plant में वाद दायर किया है उसमें आपने जो court से आप रहा चाते हो उसके लिए आपके पास क्या सबूत है उन सबूतों को परताल करता है उनको cross examination करता है cross examination करने के बाद वो फिर ex party order pass करती है court तो इसमें evidence जो होता है plaintive के द्वारा वो submit किये जाते हैं फिर judgment court जो है ex party decree court issue कर देती है अब इसमें आते हैं और court में defendant अपियर हो गया और 9 rule 1 के अंतर गत अब वहां पर क्या है अब वहां पर written statement लिखी जाएगी तो रिटेन statement का जो फाइल करने का process है order 7 के अंतर गत रिटेन statement लिखी जाएगी यह बिलकुल clear हो जाना चाहिए अब 30 दिनों के अंदर अंदर ये written statement फाइल हो जानी चाहिए अगर आपने 30 दिनों के अंदर रिटेन स्टेटमेंट फाइल नहीं किये तो maximum extension पीरेड इसका दो महीने का है यानि कि 90 दिनों के अंदर ही आप की रिटेन स्टेटमेंट फाइल हो जानी चाहिए अब यह कि 90 दिनों में भी जो डिफेंडेंट है वो रिटेन स्टेटमेंट फाइल कर देगा तो इसमें यह को सब्सक्राइब कि अगर कोई allegation है वो कोई defined नहीं किया गया है तो उसको यानि कि जो प्लेंटिफ है वो allegations लगाएगा defendant के उपर कि उसने उसकी जिन जिकारों का हनन किया है या उसने उसके rights का यहां यहां पर infringement किया है तो defendant अगर उनके किसी point को मैं कोई allegation मतलब जो कोई allegation इसको deny नहीं कर रहा है इसका मतलब वो accept कर रहा है तो उसको admit माना जाएगा यानि कि आपको written statement में बहुत अच्छे से एक एक point पढ़ना है जो भी written statement आपके lawyer जो है वो एक एक point अच्छे से पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद हर point पे कि वो इस particular point पे agree है या इस particular point पे agree नहीं है तो वहां पे वो अपना written statement में उसको लिखेंगे प्रॉपर नहीं लिखेंगे तो accepted मान लिया जाएगा ठीक है तो यहां पे अब defendant के पास दो तरीके यह यह या तो defendant सेट आफ कर सकता है अच्छा इन during the procedure बीच में कभी भी defendant जो वो अपना case वापस ले सकता है ठीक है तो कभी भी बीच में दोनों पार्टियां आपसी समझाता तयार कर तो समझाता नामा बनता है तो उसका एक हम अलग से वीडियो बनाएंगे पूरा प्रोसेस का लेकिन आज हम खाली इसमें प्रोसेस समझा रहा है प्रोसेस के बाद नेक्स्ट वीडियो में एक एक स्टप हम फर्दर समझाएंगे दुबार से तो रेटेन फाइल तब करेगा यह क्या सिच्पेशन हो सकती है कि अगर डिफेंडेंट काउंटर क्लेम का दावा कर रहा है या फिर इस केस में प्लेंटिफ को तो यहां पर सेट आफ करने की कोशिस कर रहा है तो भी वहाँ पर यह जो है का रेप्लिकेशन फाइल की जाएगी प्लेंट के द्वारा ठीक है इसके बाद में तीन सिच्वेशन यह जो मैंने बताई है कि जब यह कोड में बाई लौ अगर उसने रिक्वाइड है तब तब यह यह रैप्लिकेशन फाइल होगी जब डिफेंडेंट ना कोई काउंटर क्लेम किया है या सेट आफ प्लीडेट बाई की ओरजिनल कॉपी तब ही मैंने का कि जो डॉक्यमेंट की जो फैरिस तैयार की जाएगी एक पूरा फार्म होता है उस फार्म को भरा जाता है और वो फार्म जो होता है वो आप मैनुवल भी कर सकते हो और यह इसका जो प्रोफार्मा बना बनाया भी आता है वहीं मिल जाता है court में तो वो उससे भी आप उस प्रोफार्मा में भी आप भर सकते हो ठीक है कि यह document submit कर रहा है तो इसकी जो original documents है वो court में submit करेगा और इसकी एक second copy second copy जो है वो plaintiff को ठीक है जो plaintiff है वो defendant को available कराएगा तो document original होंगे और उसकी copy जो है opposite party को दी जाएगी अगर plaintiff ने कोई document submit किया है तो उसकी second copy रख कराएगा और अगर defendant ने कोई document submit किया है तो उसकी भी वो second copy कराएगा वो second copy जो है वो किसको दी जाएगी अगर plaintiff ने submit किया है तो defendant को दी जाएगी defendant ने किया है तो plaintiff को दी जाएगी सबूत जो होते हैं और उसी के भियाप पर पूरा court case चलता है जो भी document court में फाइल नहीं किये गए हैं उन document में आगे जाकर के कोई भी आप argument नहीं कर सकते हैं यहाँ पर facts जो हैं वही consider के जाएंगे जिनके आप तत्य सबूत जो हैं तत्य जो हैं उनसे supporting evidence जो हैं वह आप court में दाखिल कर सकते हैं को documentary evidence आपके पास होना चाहिए दोनों पार्टियां court में फाइल किये तरह रखा है तो आप पेस करोगे फिर सामय वाली पार्टि केगे यह जी है तो गलत है फिडेविट ही नहीं है यह सी condition तो इस तरह से जो भी document की term and conditions है वह document आप original court में submit करोगे उसकी second copy विपच्ची को available कराओगे ठीक है दोनों पार्टियां जो court में file किये document को या तो admit करेंगी या deny करेंगी जो को party अगर admit कर लेदी तो उसको फिर प्रूव करने की जोड़त नहीं होती है court में deny करेंगी तो उसको उसके support में अपने argument में बताना पड़ेगा ठीक है यह सब हो जाने के बाद अब जो है नियायाल है order 14 में जज़साब जो है issue framing करेंग कि इन में से बहुत से चीजें जो हैं वो सम्मिट की जाएंगी court समझेगी court plenty plant समझेगी प्लेंट में जो आप court से चाहते हो मैंने कहा था आपको प्लेंट लिखने का पूरा तरीका समझाए था इसके वीडियों के बाद भी बहुत important point है और मैं फिर से repeat कर रहा हूं कि आपक में पूरी बात explain कर दे और सामने वाले जो जड़ साब हैं उनको लगे कि हां को किसी व्यक्ति ने जो है वकिल साब ने बहुत अच्छी plant लिखी है और आधे से ज्यादा दिमाग mind reading का पूरा game होता है तो उस mind reading में आपको जितनी अच्छी आपके presentation रहेगी उतना ही आपका case strong रहेगा और आपकी reputation बनेगी तो यह जो है आप बहुत अच्छे से जान लखी कि जो आप चाहते हो जो अनुतों साब प्राप्त करना चाहते हो उसको बाकाइदा underline करके आप लिखिए कि नियाले से यह दर्ख्वास्त है कि तुम्हें यह तुम्हारे यह right हुए है court की जो आपने issue framing बहुत issue framing करें यह जो plant है उसमें चीजें बहुत साफ साफ बहुत अच्छे से लिखी जानी चाहिए plant एक बार मैं पुरानी वीडियो का भी link दूँगा और अगर special request है तो मैं दुबारा से plant का खाली अलग से लिख चलूँगा plant कैसे लिखी जाती है बहुत ही आसा से ही जीत जाते हो ठीक है court की proceeding में आपको interest आने लगेगा और आप जितना court की प्रोसेडिंग में इंट्रेस्ट बखबर पर होगे उतनी अच्छी आपके practice होती जाएगे अब आप जो है order 14 में issue framing हो जाता है issue framing में जो भी dispute होता है suit का वो dispute जो है वो उसको देखा जाता है और उसके इसाफ से issue को frame कर दिया जाता है issue of court में court के द्वारा frame हो जाता है उसके basis पर argument होती है कि यह issue है इसका यह आप फालतों की कोई बहस नहीं कर सकते हैं ना जस्ता आपके पास इतना time है ना आपके पास इतना time होना चाहिए आप जो है cable जो issue है जो विवादक तक तक तो है जो issue framing हो गई है उस पे अब दोनों प प्रेम हो जाता है वो issue frame करने के बाद court में दोनों parties अपने गवाहों की list submit करेंगी विटनेस की list जब submit करी जाएगी तो उन विटनेस का cross examination होगा witness का जो cross examination होगा plaintiff की तरफ से जो witness पेस की गए उनका पहले होगा फिर उसके बाद defendant को chance मिलेगा defendant की तरफ से जितने witness होगे उनको cross examination की जाएगा सबसे पहले plaintiff अपने witness को court में एफिडेविट form में evidence file करा लेता है फिर defendant का जो भी एफिडेविट file हुआ है उस पर cross examination का मौका दिया जाता है ठीक है फिर defendant को मौका दिया जाता है कि वो अपने witnesses को एफिडेविट court में file करें और plaintiff उसका cross examination करेगा ठीक ह इस तरह से ये एफिडेविट का जो cross examination हो जाएगा जो विटनेसे से उनका cross examination हो जाएगा फिर आपकी final hearing होगी order 18 के अंतरगत argument पहले plaintiff करेगा फिर defendant को argument करने का chance दिया जाएगा पार्टी जो भी है वो चाहे तो written argument भी paste कर सकती है court में अब जो order 18 है उसमे फाइनल hearing होने के बाद order 20 में judgment पास हो जाएगा तो judgment जिसके favor में जाएगा उसे बोलते है decree holder और judgment जिसके against जाएगा उसे बोलते है judgment data ठीक है अब judgment जिसके favor में जाता हूसे decree holder बोला जाता है और judgment जि के अगेंस्ट में जाता है उसे हम decree holder कहते हैं जिसके अगेंस्ट में जदि कर दिया थे दिया आप मालू किसी किसी ने आपकी जमीन कपजम कर रखी कोड़ ने कह दिया कि जमीन जो है वह तब्जा नहीं कर सकता है उसके खिलाफ पुप ने ओर्डर पास कर दिया फिर भी वह पज़ाज रखें तो फिर ओड़र आएगा जहां पर decree को execute कराने की application जो है वो plaintiff दायर करेगा जो भी पीडिट पार्टी है पीडिट पक्ष है वो दायर करेगा court में कि यह decree पार्टी इसको execute कराए जाए साथ तो यह पूरी process है उसके बाद review, revision और appeal, review same court में होगी, revision और appeal higher court में होगी यह पूरा process है complete civil proceeding का तो यह वीडियो बनाना इसलिए जब़ी था कि आपको पूरी civil proceeding को end to end समझाना था ठीक है अब civil procedure में कई साल लग जाते हैं अगर civil suit file होता है तो कई सारे motions होते हैं जो court applications move होती है तो इस दोरान अगर आपको interim injection चाहिए कोई temporary court से stay order जैसे stay order कराना है तो आपको order 39 में temporary injunction के लिए जाना पड़ेगा receiver appoint कराना है तो order 40 में commissioner appoint कराना है तो order 26 में arrest and attachment before the judgment है तो order 38 में यह important है काफी और अगर इस बीच में दोनों party में कोई समझाता हो जाता है compromise हो जाता है और वह अपना suit withdraw करना चाहती है तो order 23 में I hope आपको यह पसंद आया होगा वीडियो काफी detail में पूरी की civil proceeding के starting से लेके judgment तक समझा दी है procedure क्या होती है ताकि आपको अब जो step समझाए जाएंगे court की proceeding की तो वह आपको clear cut समझ में आएंगे तो thank you for watching us आप जो है इस चैनल को subscribe कीजिए like कीजिए और जितना ज़यदा ज़यदा share कर सकते है share कीजिए ताकि सब लोग इसका benefit ले सके thank you for watching